हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर ट्वेंटी थर्ड मार्च की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों बात करेंगे quality foils IPO, maiden forgings IPO आज से ही ओपन हुआ है, उदय शिव कुमार आईपीओ आज आखिरी दिन है। आज एक आईपीओ है मेन लाइन इशू का, उसकी लिस्टिंग हुई है, उसके ऊपर भी थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे। एंड GMP के अंदर जो डेफिनेटली हलचल लगातार देखने को मिल रही है उसके ऊपर तो चर्चा बनती है, तो डेफिनेटली वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज UDAY Shiv Kumar infra IPO close हो जाएगा। आ, लगातार इसके ऊपर वीडियो आ ही रहा है। आज भी पाँच बजे जब फाइनल सब्सक्रिप्शन निकल के आएगा तो वीडियो आएगा ही आएगा। सबसे पहले छोटी सी इन्फॉर्मेशन समझ लीजिए कि ये आईपीओ जो है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च यानी आज बंद हो जाएगा, आखिरी दिन है आज। थर्टी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, फोर ट्वेंटी एट शेयर आपको मिलने वाले हैं। बहुत छोटा सा इशू है सिक्सटी सिक्स करोड़ का और ये इशू आज क्लोज होता हुआ नजर भी आने वाला है। अभी अगर सब्सक्रिप्शन के ऊपर हम बात करते हैं, अब सब्सक्रिप्शन के ऊपर बात करते हैं तो देखिए एक बात साफ है कि सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया आ रहा है। क्यू आई बीज के द्वारा दोस्तों ऑलमोस्ट टेन टाइम्स के आसपास इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया गया है। और कल भी मैंने एक ही बात आपको कही थी कि डेफिनेटली देखिए इस आईपीओ के अंदर पैसा आने वाला है। इसके अंदर अगर आप देखेंगे big H N I's, big H N I's के द्वारा forty two point one eight time पैसा आ चुका है, sorry forty two point four eight time पैसा आ चुका है। सिर्फ एच एन आईज ने दोस्तों इस इशू को forty two point one zero time, जी हाँ forty two point one zero time subscribe कर दिया है सिर्फ एच एन आई कैटेगरी ने। तो आप कह सकते हैं कि जो पैसा है वो डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया आ रहा है और एक्सपेक्टेशंस तो यही है कि पाँच बजे तक ये और भी इंक्रीज होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, बट एक्सपेक्टेशन है कि अच्छा पैसा आएगा। अब अगर मैं बात करता हूँ स्मॉल एच एन आईज की, तो हमेशा देखिए मैंने आपको पहले भी कहा था फर्स्ट डे भी कि स्मॉल एच एन आईज हमेशा आगे रहते हैं टिल जो भी सेकंड डे है, राइट। थर्ड डे यहाँ पे चार दिन का था तो तीन दिन तक एच एन आईज आके थे, आखिरी दिन पैसा लगाना चालू करते हैं दोस्तों क्यू आई बीज और एच एन आईज मोस्टली। इसलिए देखिए यहाँ पर अब अगर आप देखेंगे तो स्मॉल एच एन आई का पोर्शन जो है वो forty one point three six time भरा है, लेकिन बिग एच एन आई का forty two point four eight time भर गया है। तो अपने आप में देखिए ये बहुत ही ज़्यादा कमाल है। रिटेल कैटेगरी ने दोस्तों करीबन ten point six eight times इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया और कुल मिलाकर ये issue almost twenty time subscribe हो गया। मैंने कल भी आपको कहा था कि मुझे लगता है कि करीबन तीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हो सकता है और डेफिनेटली उस एक्सपेक्टेशंस के काफ़ी नज़दीक जा रहा है। Ten point six eight time तो यहाँ पर सिर्फ रिटेल कैटेगरी सब्सक्राइब करके आ चुकी है और nineteen point nine eight time ये इशू सब्सक्राइब हो गया। Definitely there are multiple lot, but important क्या है कि पैसा यहाँ पर अच्छा खासा निकल के आ रहा है, इन, आ, लोग पैसा लगा रहे हैं काफ़ी समय के बाद किसी मेन लाइन इशू के अंदर। एंड क्यों आ रहा है उसके पीछे का रीज़न भी आपको पता ही है, बिकॉज इस इशू के अंदर डेफिनेटली वो वैल्यू है जो बन सकती है अगर आप पैसा लगाते हैं तो आपको रिटर्न मिल सकता है। इसलिए मुझे लगता है कि डेफिनेटली यहाँ पर पैसा आ भी रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर यहाँ पर रिफ्रेश भी करते हैं तो डेफिनेटली जो सब्सक्रिप्शन है वो ट्वेंटी टाइम्स हो चुका है। तो सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया निकल के आ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और, और पैसा अच्छा खासा पैसा आने की उम्मीद है, बिकॉज आखिरी दिन है, आखिरी दिन तो पैसा निकल के आएगा ही आएगा। कल के कंपेरिजन में आज आप देख सकते हैं कि किस प्रकार का पैसा निकल के आ रहा है।
आज से दोस्तों एक नया एस एम इशू ओपन हुआ है, नाम है maiden forgings. Maiden forgings S M issue open हुआ है ट्वेंटी थर्ड मार्च, यानी आज ओपन हुआ है, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च यानी तक ओपन रहेगा ये। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, सिक्सटी थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है। याद रखिएगा आपको 2000 शेयर मिलेंगे एक लॉट के अंदर, और अगर आप एस एम ई में फर्स्ट टाइम लगा रहे हैं तो ये बात ध्यान रखिएगा, एस एम ई में आपको लॉट में ट्रेड करना पड़ता है। अगर 2000 का लॉट है तो आपको 2000 शेयर्स एक साथ बेचने पड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि अगर आप चाहें तो सिर्फ आ, कुछ शेयर बेच दे और कुछ शेयर बाद में बेचे, नहीं, आपको एक साथ पूरे के पूरे जो 2000 शेयर्स है उसको आपको ट्रेड करना पड़ेगा। अगर बात करते हैं इस इशू के साइज़ की तो करीबन 23.84 करोड़ का इशू है, पूरा का पूरा ये फ्रेश इशू है। बुक बिल टाइप का आईपीओ है, लिस्टिंग इसकी सिर्फ B S C S M E पे होगी। अगर अभी तक के सब्सक्रिप्शन के ऊपर बात करें तो सब्सक्रिप-, सब्सक्रिप्शन के ऊपर बात करें तो एक बात साफ है कि ठीक है, उतना पैसा नहीं आ रहा है, राइट। देखिए फर्स्ट डे डेफिनेटली बहुत जल्दी है कहना, बट मुझे लगता है कि हम मार्केट में इस आईपीओ को लेकर इतना कुछ खास उत्साह नहीं नज़र आ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। हाल फिलहाल में एस एम ईज दोस्तों थोड़े से ख़राब भी आए, इसमें कोई डाउट नहीं है। और अब ये वो ख़राब वाला इशू तो नहीं है, बट मुझे लगता है कि हाँ इंटरेस्ट भी अगर बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा आने की उम्मीद नहीं है, पैसा ज़्यादा निकल के नहीं आ रहा है। आ, कुल मिलाकर ये ज़रूर 23 करोड़ का इशू है। आ, इसमें जो इसमें क्यू आई बी को दोस्तों करीबन nine point five one percent, H N I को thirty point six six percent and retail को fifty nine point eight three percent of the share offer किया गया। देखते हैं कितना पैसा निकल के आता है, बट अगेन जैसे मैंने कहा मेरा एक्सपेक्टेशन तो यही कि कुछ खास उम्मीद नहीं करनी चाहिए इस इशू के साथ। अब चलिए बात कर लेते हैं GMP के ऊपर, ग्रे मार्केट के ऊपर। उससे पहले सबसे जो मैंने आपको कहा था कि आज हम एक सबसे पहले बात करते हैं एक इशू के बारे में जो आज लिस्ट हुआ, राइट। नाम है उसका दोस्तों ग्लोबल सर्विसेज, एक मेन इशू जैसे मैंने कहा था कि आज लिस्ट होने वाला है आ, कल, तो आज ये लिस्ट हुआ। बहुत अच्छी लिस्टिंग हुई, इसमें कोई डाउट नहीं है। देखिए एक्सपेक्टेशन थी कि ये करीबन एक सौ अट्ठावन के आसपास लिस्ट होगा, according to grey market list होता है दोस्तों ये करीबन एक सौ चौंसठ पे, छः रुपये मार्केट की एक्सपेक्टेशन से ऊपर लिस्टिंग होती है। सत्रह परसेंट के आसपास ये आज कहीं खुला था, सेवनटीन परसेंट के आसपास का यहाँ पर रिटर्न जो है वो इन्वेस्टर ने कमाया है। देखिए ये बहुत अच्छी बात है कि मेन लाइन के अंदर पैसा बना है। ये भी देखिए दस परसेंट की इसकी लिमिट है, ज़्यादा नहीं बढ़ सकता ये, लेकिन अच्छी बात यही है कि अभी भी उसके बाद भी इंक्रीज़ हुआ है। मतलब जो उसका सर्किट था 172 के आसपास का वो भी लगा है एक समय पर, ज़रूर अभी उस पर ट्रेड नहीं कर रहा होगा, लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि पैसा बन रहा है मेन लाइन के अंदर भी। तो इसीलिए मुझे लगता है कि एक्सपेक्टेशन जो है वो मेन लाइन से अब थोड़ी-थोड़ी या फिर कहें जो ख़राब मूड माहौल था वो थोड़ा-थोड़ा हटता हुआ भी नज़र आएगा। और ये काफ़ी बढ़िया बढ़िया बात है कि मेन लाइन के अंदर भी लोगों का पैसा बने, इंटरेस्ट निकल के आए, जिससे डेफिनेटली, क्योंकि देखिए एक बात सच है कि एस एम ईज़ में ज़्यादा लोग ज़रूर लगा लेते हैं, बट बहुत ज़्यादा लोग नहीं लगाते। इन द सेंस मतलब मेरा कहने का बात यह है कि डेफिनेटली देखिए एस एम ईज़ होते हैं more than one lakh issue, one lakh का एक एप्लीकेशन लगती है।
एक आम रिटेलर हो सकता है कि देखिए ज़्यादा ना लगाए, मतलब आम रिटेलर एक लाख जितनी उसकी कैपेसिटी हो सकता है कि ना हो, इसमें बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन मेन लाइन के अंदर जब फिफ्टीन थाउजेंड का एक लॉट होता है तो डेफिनेटली आपको पार्टिसिपेशन भी ज़्यादा देखने को मिलता है, लोग इंटरेस्टेड भी काफ़ी रहते हैं बिकॉज पंद्रह हज़ार का लॉट है। लोगों का इंटरेस्ट इसलिए रहता है बिकॉज नुकसान होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी नहीं रहती है। बट यहाँ पर अगर एक लाख रुपए से ज़्यादा का एक लॉट होता है, एक लाख बीस का होता है एवरेज ऑन, तो अगर उस एक लाख बीस हज़ार का कोई लॉट हुआ तो और वहाँ पे अगर नुकसान हो जाता है तो हो सकता है कि देखिए एक रिटेल झेल ना पाए। लेकिन मेन लाइन के अंदर अगर थोड़ा सा भी ऊपर नीचे भी लिस्ट होता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है बिकॉज एक इन्वेस्टर उसको होल्ड कर सकता है, राइट। तो आई थिंक इसीलिए मेन लाइन के अंदर वापस से मूड माहौल चेंज होना ये एक बहुत बढ़िया बात है। अब बात करते हैं आईपीओस के ऊपर, तो देखिए बहुत सारे आईपीओ निकल के आ रहे हैं। एसएमईज में तो मतलब एक्शन बहुत ज़्यादा है, न हर दिन कोई नया आईपीओ निकल के आता है। अब ऐसा एक नाम निकल के आ रहा है सोटेक फार्मास्यूटिकल्स। ये आईपीओ जो है एसएमई ओपन होने वाला है from twenty ninth of March till third of April, ये ओपन रहेगा। देखते हैं कितना इशू के अंदर रिस्पॉन्स आता है। अभी तो कोई ग्रे मार्केट स्टार्ट नहीं हुई है। अगला आता है M O S utility. M O S utility की प्राइस बैंड अभी तक निकल के नहीं आई है, लेकिन ये इशू का डेट निकल के आ चुका है from thirty first of March to six of April, तो जल्द इसका अनाउंसमेंट हो जाएगा। तो ये आईपीओ भी ओपन होने वाला है, अट्ठारह अप्रैल को इसकी लिस्टिंग होने वाली है, तो अपने आप में काफ़ी समय है। अगला आता है दोस्तों इन्फीनियम फार्माकेम, जिसके बारे में हमने कल बात की थी। डिटेल्स निकल के आ चुकी है, वन थर्टी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है और ये इशू जो है वो ओपन होगा from thirty first of March till fifth of April, तो ये इशू भी नया आने वाला है। अगला आता है दोस्तों यहाँ पर maiden forgings. Grey market देखिए कुछ चली नहीं है, तो डेफिनेटली एक रिस्पॉन्स कह सकते हैं कि ठंडा अगर आता भी है तो उसके पीछे कारण है बिकॉज कोई ग्रे मार्केट में इसको प्रीमियम नहीं मिल रही है, सब्जेक्ट टू रेट्स कुछ नहीं है और ये इशू ओपन है और ये क्लोज होगा from on twenty seventh of March. Uday Shiv Kumar infra दस रुपये ग्रे मार्केट है। आज हुआ क्या था ना, एक समय पे बारह रुपये चले गई थी, बाद में अपडेट निकल के आता तो फिर दस रुपये हो जाती। तो ग्रे मार्केट जो है वो बस अभी झूल ही रही है, दस बारह तेरह ग्यारह, ग्यारह भी नहीं आई, मोस्टली दस बारह तेरह के बीच में झूल रही है। Twenty eight point five seven percent है, सब्जेक्ट टू रेट छः हज़ार के हैं और इसकी आज क्लोजिंग हो जाएगी और तीन अप्रैल को ये भी लिस्ट हो जाएगा। अगला दोस्तों इशू निकल के आता है देव लेप्टेक वेंचर्स, बारह रुपये ग्रे मार्केट है, ऑलमोस्ट स्टेबल है, twenty three and half percent के आसपास का लिस्टिंग गेन मिल सकता है, नज़र आ रहा है। कमांड पॉलीमर्स माइनस पाँच, निर्मन एग्रीजेनेटिक्स माइनस दो, डिस्काउंट में पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। ब्राइट आउटडोर मीडिया माइनस छः, QUALITY FOILS thirty seven, साठ परसेंट की ग्रे मार्केट दिखा रहा है, तो अनडाउटेडली बहुत ही ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। तो इस वीडियो में तो देखिए इतना ही था। कल कॉइल्स की लिस्टिंग है तो डेफिनेटली एक्सपेक्टेशन यही है कि बहुत अच्छी लिस्टिंग होनी चाहिए। इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली बढ़िया लगा होगा। Thank you friends watching this video.